दोस्तों आप लोगोंने बास तो जरूर देखा होगा बास एक ऐसा पक्षी है जो अपनी नजर और हसले के लिए सूपर फिम्बस है बास की उम्मन सतर साल की होती है शुवात के चालिस साल बास एक तब मज़े में जीता है लेकिन चालिस साल के बाद बास कमजोर हो जाता है उसके पंजे बड़े होने के कारण मुड़ जाते हैं और शिकार नहीं पगड़ पाते इसकी लंबी और तीकी चोच भी आगे से मुड़ जाती है पंक मोटे हो जाने से भारी हो जाते हैं और उसकी छादे से चिपक जाते हैं इससे उसे उड़ने में बहुत दिक्कत होती है ऐसे समय में बास के पास दो ही रास्ते बचते हैं या तो वह अपना जीवन त्याग दे या फिर बदलाव के लिए एक दर्दनाक प्रिक्रिया से गुदरे नया जीवन प्राप्त करने के लिए बास उरकर पहार की सबसे उची चटान पर जाता है और वहां घोसला बनाकर रहना शुरू कर देता है बास चटान पर अपनी चोच मार मार के तोड़ देता है उसके बाद वह अपने पंजो को तोड़ता है और अंत में अपने भारी होची के पंको को भी नोच कर फेक देता है बास को पुरानी अवस्तर में वापस आने के लिए पांच महीना वेट करना पड़ता है इसके बाद बास का नया जनम होता है जिसके बाद वह एक बार फिर से आस्मान का राजा बन जाता है ऐसे जुजारू बास के लिए एक लाइक तो बनता है